तो share market का जो समुंदर है that is called future and option and उसी future and option की भी अपनी एक लैंग्वेज है call option put option expiry कैसे ट्रेड करना है Option buying काम कैसे करता है। तो सारा कुछ हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, पूरी की पूरी जो भी लैंग्वेज है future and option की हम डिस्कस करेंगे अच्छे से, ठीक है। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना, मैं बिल्कुल सरल तरीके से, सरल वे के अंदर आपको future and option clear करवाऊंगा, Put option को क्लियर करवाऊंगा, call option को क्लियर करवाऊंगा। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना ताकि आप सारा कुछ इस वीडियो के अंदर क्लियर करके जाएं। तो सबसे पहले समझते हैं what is future and option. Future and option है क्या? देखो, future and option एक डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स है जो कि दो जनों के बीच में होता है, एक बायर के बीच में, एक सेलर के बीच में। तो मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूं what is future and option and कैसे ये कॉन्ट्रैक्ट होता है। फॉर एग्जांपल, ये एक माउस है, ठीक है, ये माउस एक बिजनेस समझ लो कि ये एक बिजनेस है एंड मेरे को लगता है कि ये जो बिजनेस है वो नेक्स्ट वीक बढ़ेगा, मतलब इसकी वैल्यूएशन बढ़ेगी या इसका प्राइस बढ़ेगा। तो मैं क्या करता हूं, मैं इस चीज को बाय कर लेता हूं, ठीक है, और अगले वीक मैं इसको बेच दूंगा जब बढ़ेगी, ठीक है। उसी तरह से एक सेलर है, सेलर को लगता है कि इसका प्राइस जो है वो कम होगा नेक्स्ट वीक, तो सेलर क्या करता है, आज इसको बेच देता है, आज इसको बेच देता है एंड अगले वीक जब ये सस्ता हो जाएगा तो इसको खरीद लेगा। आज बेच दिया, कल खरीद लेगा, ठीक है। तो दो जनों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट होता है, that is called future and option. So future and option के अंदर कौन-कौन सी लैंग्वेज होती है, कौन-कौन सी चीजें होती हैं, अभी मैंने आपको एक एग्जांपल से समझा तो दिया कि एक बायर जो होता है वो खरीदता है फिर बेचता है, एक सेलर होता है अभी बेचता है फिर खरीदता है। तो ये कैसे बेचते खरीदते हैं, ये करते कैसे हैं, तो मैं आपको बोर्ड पे सारा कुछ समझाता हूं अच्छे से, ठीक है। सो future and option की चार लैंग्वेज हैं, that is called, first है call and put option. So मैं आपको एक एग्जांपल से डिटेल के अंदर बताऊंगा Call and Put option क्या होता है, स्ट्राइक प्राइस क्या होती है उसके अंदर, लोड साइज क्या होता है, एक्सपायरी क्या होती है। मैं आपको हर एक चीज एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूं। फॉर एग्जांपल, अभी ना बैंक निफ्टी है, बैंक निफ्टी लो पैंतालीस हजार रुपए पे बैंक निफ्टी का भी जो करंटली जो प्राइस है वो पैंतालीस हजार है, ठीक है। तो मेरे को ये लगता है कि आने वाले जो कल परसों दो दिन बाद तीन दिन बाद मेरे को ये लगता है कि जो बैंक निफ्टी का जो प्राइस है ना वो ऊपर जाएगा, वो पैंतालीस हजार तीन सौ तक जाएगा। फॉर एग्जांपल मेरे को ये लगता है कि मार्केट अप जाएगी, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, मैं Call option बाय करूंगा। Call option हम तब बाय करते हैं जब मार्केट अप जाती है, ठीक है। जब मार्केट अप जाती है तो हम Call option को बाय करते हैं एंड जब Call option को बाय करता है बैंक निफ्टी पैंतालीस हजार रुपये, इसका मतलब क्या हमें पैंतालीस हजार रुपये देने पड़ेंगे अगर हमने Call option को बाय करना? नहीं। तो हम इसके अंदर क्या करते हैं, डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट के अंदर क्या होता है, future and option के अंदर क्या होता है, एक प्रीमियम पे करते हैं हम, एंड वो प्रीमियम कितना भी हो सकता है, वो सौ रुपए, दो सौ रुपए, जितना भी प्रीमियम होगा उतना हम प्रीमियम पे करते हैं एंड वो प्रीमियम ही ऊपर नीचे होता है। एंड वो प्रीमियम अगर पॉजिटिव है तो हमें प्रॉफिट होगा, अगर जितने पे हमने बाय करा है अगर उससे नेगेटिव है तो हमें लॉस होगा। वो कैसे? मान लो पैंतालीस हजार है तो मैं सबसे पहले आपको स्ट्राइक प्राइस बताता हूं। अब क्या होगा, इसके ना स्ट्राइक प्राइस होगा, जैसे पैंतालीस हजार है तो पैंतालीस हजार एक सौ, पैंतालीस हजार दो सौ, तीन सौ, ठीक है, उसके बाद चौवालीस हजार नौ सौ, चौवालीस हजार आठ सौ, ये सारे के सारे जो स्ट्राइक प्राइस है। तो मैंने क्या करा, मेरे को लगता है कि मार्केट अप जाएगा तो अप जाते हैं तो जो स्ट्राइक प्राइस होता है ना वो नीचे वाला, जैसे पैंतालीस हजार है तो चौवालीस हजार नौ सौ, आठ सौ ये वाला बाई करते हैं। मैं एक डिटेल वीडियो भी बनाऊंगा स्ट्राइक प्राइस के ऊपर कि कौन सा स्ट्राइक प्राइस हमें बाई करना चाहिए। तो मैंने क्या करा, मैंने चौवालीस हजार आठ सौ का स्ट्राइक प्राइस देखा एंड उसका जो प्रीमियम था वो डेढ़ सौ रुपए था या फॉर एग्जाम्पल दो सौ रुपए था, ठीक है, वो दो सौ रुपए था। मेरे को लग रहा है मार्केट अप जाएगा तो मैंने Call option बाय करा यहाँ पे दो सौ उसका मैंने प्रीमियम पे करा एंड इसके अंदर अब दो सौ रुपए हमें एक लोट नहीं मिल, एक शेयर नहीं मिलता, हमें यहाँ पे कम से कम पंद्रह शेयर्स का लोट मिलता है। लोट साइज क्या होता है बैंक निफ्टी के अंदर पंद्रह का, हम पंद्रह से कम बाय नहीं कर सकते, हमें कम से कम पंद्रह खरीदने या बेचने होंगे। तो पंद्रह, एक का प्राइस दो सौ है तो पंद्रह का कितना हो जाएगा तीन हजार। मैंने तीन हजार रुपए का एक लोट खरीदा, ठीक है, मेरे को लगता है कि मार्केट अप जाएगा एंड ये जो दो सौ रुपए का मैंने खरीदा था ये दो दिन बाद या उसी दिन ही ये ढाई सौ रुपए हो गया। मैंने खरीदा कितने पे था, दो सौ पे, हो कितना गया ढाई सौ, तो मेरा पचास जो डिफरेंस है, पचास प्रीमियम मेरा बढ़ गया। एंड अगर पचास प्रीमियम बढ़ गया तो मेरे पास क्वांटिटी कितनी थी पचास, सो ये हो गया साढ़े सात सौ। सो साढ़े सात सौ का मेरे को प्रॉफिट हो गया जैसे ही वो उसका प्रीमियम बढ़ा। तो मेरे को Call option लगा कि जब मार्केट बढ़ती है तो हम क्या बाय करते हैं, Call option बाय करते हैं, ठीक है। Call option आपको समझ आया होगा, आपको स्ट्राइक प्राइस समझ आया होगा, आपको लोड साइज समझ आ गया। एंड उसके बाद एक्सपायरी भी मैं आपको बताता हूं। हर एक शेयर, हर एक जब भी हम कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं या डेरिवेटिव फ्यूचर एंड ऑप्शन के अंदर बाय करते हैं तो उसकी एक डेट होती है एक्सपायरी की। वीकली एक्सपायरी होती है, मंथली एक्सपायरी होती है। अगर हम वीकली एक्सपायरी के अंदर ट्रेड कर रहे हैं तो वीकली एक्सपायरी है वेडनेसडे। हर वेडनेसडे को जो हमने अपना जो कॉन्ट्रैक्ट लिया है, जो हमने बाय करा है, उसकी एक्सपायरी हो जाएगी हर बुधवार। और अगर हमने मंथली में बाय करा है तो उसकी हर मंथ का जो लास्ट गुरुवार होगा उस दिन उसकी एक्सपायरी हो जाएगी।
ठीक है, तो उससे पहले पहले हमें बेचना होगा, और अगर हम नहीं बेचते तो मार्केट उस दिन अपने आप ही उस चीज को बेच देती है। तो call option आपको पता लगा होगा, मार्केट बढ़ती है तो हम call option को बाय करते हैं, एंड जब मार्केट डाउन जाती है, जब हमें पता है कि मार्केट यहाँ से डाउन जाएगी, हमें यही लगता है कि मार्केट जब बढ़ती है हम तभी पैसे कमा सकते हैं, बट future and options के अंदर ये भी चीज होती है कि मार्केट जिस टाइम गिरती है हम तब भी पैसे कमा सकते हैं। हमें पता है कि बैंक निफ्टी, वही एग्जांपल, बैंक निफ्टी का जो प्राइस है वो पैंतालीस हजार है, ठीक है। हमें लगता है कि ये मार्केट 500 पॉइंट गिरेगा, ये चौवालीस हजार पांच सौ पे आएगा। हमें लगता है, हमने चार्ट को एनालाइज करा तो हमें लगता है कि कुछ ऐसी न्यूज आ गई, चार्ट को हमने एनालाइज करा कि मार्केट डाउन ट्रेंड में जाएगा, चौवालीस हजार पांच सौ पे आएगा। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम call option बाय नहीं करेंगे, अब हम Put option बाय करेंगे जब मार्केट गिरनी होती है। फॉर एग्जाम्पल वही सेम प्रोसेस है, स्ट्राइक प्राइस होता है, ठीक है, चौवालीस हजार एक सौ, पैंतालीस हजार एक सौ, पैंतालीस हजार दो सौ, पैंतालीस हजार तीन सौ, ऊपर से चौवालीस हजार नौ सौ, आठ सौ। तो इसके अंदर हम बेसिकली क्या करते हैं, जो आउट ऑफ द मनी जिसको कहते हैं स्ट्राइक प्राइस को, कि जो प्राइस चल रहा है उससे ऊपर जो स्ट्राइक प्राइस होगा उसी बाय करेंगे, उससे जो नीचे वाला उसको बाय नहीं करेंगे। जैसे मैंने पैंतालीस हजार तीन सौ बाय करा स्ट्राइक प्राइस, ठीक है, तो इसका प्राइस तीन सौ है, वही पंद्रह का लोट साइज होगा, तो मैंने कितने रुपए पे करे, मैंने पैंतालीस सौ रुपए पे करे, ठीक है, पैंतालीस सौ रुपए लगा के मैंने एक Put option बाय करा, क्योंकि मेरे को लगता है कि मार्केट डाउन ट्रेंड में जाएगा। एंड उसी दिन ही मार्केट अगर डाउन ट्रेंड में चला गया तो फॉर एग्जांपल मैंने तीन सौ रुपए का खरीदा एंड वो चार सौ रुपए का हो गया, तो मेरा सौ रुपए का प्रॉफिट हो गया, ठीक है, और पंद्रह का लोट साइज है तो मेरे को यहाँ पे पंद्रह सौ का प्रॉफिट हो गया मार्केट गिरते टाइम पे। सेम प्रोसेस होता है, एक्सपायरी सेम होती है, लोट साइज सेम होता है, ठीक है, स्ट्राइक प्राइस वैसा ही होता है। कॉल एंड पुट के अंदर एक ही डिफरेंस है कि call option को हम तब बाय करते हैं जब हमें लगता है कि वो मार्केट अप पर जाएगी, और Put option को हम तब बाय करते हैं जब हमें लगता है कि मार्केट यहाँ से डाउनफॉल में जाएगी। तो हम किसके अंदर ट्रेड कर सकते हैं? मोस्ट ऑफ द लोग बैंक निफ्टी में, निफ्टी फिफ्टी में ट्रेड करते हैं। हम स्टॉक्स के अंदर भी कर सकते हैं, रिलायंस के अंदर, महिंद्रा एंड महिंद्रा, जितने भी स्टॉक्स हैं हम उसके अंदर भी future and option बाय कर सकते हैं। इसका बेनिफिट क्या है? सबसे पहला बेनिफिट कि हमें पैसे कम पे करने पड़ते हैं। फॉर एग्जाम्पल रिलायंस है, रिलायंस का अभी करंटली अगर पच्चीस सौ का एक स्टॉक है, ठीक है, पच्चीस सौ का एक स्टॉक है, अगर हम इसके future and option में बाय करना चाहते हैं तो हमें क्या पे करना है? हमें प्राइस नहीं पे करना पच्चीस सौ, हमें इसका प्रीमियम पे करना है। मान लो इसका प्रीमियम जो भी इसका स्ट्राइक प्राइस होगा पच्चीस सौ है, तो मैंने पच्चीस सौ बीस, पच्चीस सौ चालीस, जो भी मैंने स्ट्राइक प्राइस पे मेरे को लगता है कि मार्केट यहाँ से बढ़ेगी, मैंने उठा लिया, ठीक है। जैसे इसका लोड साइज मान लो 300 का है, हर एक शेयर का अपना अपना लोड साइज होता है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे 300 का अपना लोड साइज है, अभी करंटली जो शेयर का प्राइस है वो इतना है, पर प्रीमियम जो है वो पचास रुपए है, तो मैंने उठा लिया इसको, ठीक है। मेरे को लगता है मार्केट अप जाएगी, तो मैं किसी के अंदर भी ट्रेड कर सकता हूं, मतलब स्टॉक्स के अंदर, इंडेक्स के अंदर। तो अगर आपको Put option, call option पता लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं स्ट्राइक प्राइस जैसे से बताऊंगा कि स्ट्राइक प्राइस कौन सा होना चाहिए, call option के अंदर, Put option के अंदर कौन सा होना चाहिए। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें।